जीवन दायिनी गंगा अब जीवन भक्षिणी हो चुकी है। न केवल हमारे लिए बल्कि गंगा में रहने वाले जीव जंतुओं के लिए भी। पृथ्वी पर दो प्रकार के जीव जंतु पाए जाते हैं। एक वो जो हवा में रहते हैं, दूसरे जो पानी में अर्थात समुद्र व नदियों में जीवन यापन करते हैं। आज गैंजेटिक डॉल्फिन, मगरमच्छ आदि सभी अब रेयर श्रेणी में गिने जाते हैं। कारण है जल प्रदूषण। farrukhabad में गंगा को इतिहास के झरोखों से आंका जाए तो गंगा अब जीवन भक्षिणी हो चुकी है। पानी की जरूरत के चलते लोग ग्रुपों में गंगा किनारे बसते गए। सन 1800 के आसपास आबादी बढ़ने के साथ गंगा में प्रदूषण बढ़ने लगा। लोगों की मान्यता है कि गंगा स्वतः साफ होती रहती है तथा जलाने के बाद लाश को गंगा में बहाने से व्यक्ति स्वर्ग सिधारता है। ये मान्यता आज भी जारी है। जैसे जैसे विकास होता गया, कल कारखाने, शहरी गंदगी, कचरा आदि गंगा में बहाया जाने लगा, जिससे समस्या और बिगड़ती गई। आबादी बढ़ने के साथ आज गंगा पर इतना दबाव बढ़ गया है कि इसके समाप्त होने का डर सताने लगा है। पिछले इतिहास से सबक ले हमें इस पर कार्य करना होगा। इस कार्य में होने वाला निवेश हजारों करोड़ में होगा, लेकिन जिस तरह अतिक्रमण के नाम शहर खंडहर कर दिया गया, उससे पता चलता है कि ये बिना किसी कार्य योजना के किया गया। सड़क खोद, सीवर, बिजली या अन्य वो सभी कार्य जो सड़क खोदने से संबंधित थे, एक बार में होने चाहिए थे। ये सब कार्य अगले दस वर्षों में प्रस्तावित है। ऐसा करने से दस गुना अधिक धन तो लगेगा ही, लेकिन हजारों लोगों की तबाही का कारण भी बनेगा। घाटों का नवीनीकरण कराने से या केवल धन निवेश करने से गंगा साफ नहीं की जा सकती। हम चाहे कुछ भी कर ले, सफाई अभियान तब तक सफल नहीं हो सकता जब तक गंगा किनारे से 500 मीटर दूर बसे गांवों, कस्बों में लोगों को पेड़ लगाने व सफाई आदि की व्यवस्था के लिए तुरंत प्रशिक्षित देने की व्यवस्था न कर दें। गंगा किनारे लाशों का जलाना बंद करवाना होगा। इसके लिए बिजली घर बना लाशें जलवाने की व्यवस्था युद्ध स्तर पर करानी होगी। गंदे नाले, मलबा आदि का गंगा में डिस्पोजल तुरंत रोकना होगा। शहर में कूड़े के निस्तारण से बिजली पैदा की जा सकती है। गंगा किनारे बसे गांव, शहरों व घाटों पर जगह जगह शौचालय बनवाने को प्राथमिकता देनी होगी। गंगा किनारे बसे गांव व शहरी बस्तियों में स्कूल व कॉलेज विद्यार्थियों द्वारा जागरूकता करवाने की जरूरत है। निकट कुछ माह में नगर पालिका चुनावों की सरगर्मी अपने चरम पर होगी। जनता को चाहिए अपने प्रत्याशियों से प्रश्न करें, इस मुद्दे पर उनके क्या विचार है।
गंगा सफाई में सफलता सरकार द्वारा इन बातों पर तुरंत ध्यान देने पर ही निर्भर करती है, अन्यथा शहर की बर्बादी रोकना असंभव होगा।
अगर पोस्ट पसंद आए तो लाइक कर दें, सब्सक्राइब कर दें, साथ में बेल बटन दबाना न भूलें।